हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल माई Daily Hacks में। जब हम घर के काम करते हैं तो कुछ नए नए आइडियाज़ उसमें से निकल आते हैं, जिससे कि हमारा काम आसान हो जाता है और कुछ ऐसे हैक्स हमें मिल जाते हैं जो कि हमारे बड़े काम के होते हैं। तो अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा जो सबसे पहला हैक है वो है दही को लेकर। सर्दियों में जब भी हम दही जमाते हैं तो हमारा दही कई बार अच्छे से जम नहीं पाता है, तो इसी के लिए मैं आज का हैक लेके आई हूँ। तो आप दूध को अच्छे से गर्म कर ले। गर, गर्म करने के बाद आप इसमें अपना जितना भी खट्टा डालना चाहे वो डाल दें और उसके बाद लें एक एल्यूमिनियम फॉइल। आप कोई भी फॉइल यूज़ की हुई भी ले सकते हैं। तो ये फॉइल मैंने यहाँ पे ले लिया है और उसमें जिस भी बर्तन में आप दूध रख रहे हैं दही जमाने के लिए उसको अच्छे से कवर कर दें। आपको दही जमाने के लिए जो छोटे मुँह के बर्तन होते हैं वही यूज़ करें तो आपका दही भी एकदम बढ़िया से जमेगा, क्योंकि जो दूध है वो जल्दी से ठंडा नहीं होगा। तो आप जब भी दही जमाए इस तरह से दही जमाए, जब हम इसके चारों तरफ ये फॉइल लपेट देंगे तो वो काफ़ी टाइम तक गर्म रहेगा और हमारा दही बढ़िया सा बन के तैयार हो जाएगा। फॉइल लपेटने के बाद मैं इस तरह से गर्म कपड़े में किसी भी एक डिब्बे के अंदर रख देती हूँ जो कि जिसमें ये बर्तन पूरा आ जाए। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर अपनी एक गर्म शॉल के अंदर इसको लपेट दिया और ढक के और इस तरह से मैं अच्छे से इसको रखूँगी। ऊपर से इसके हम लगा देंगे इसका जो ढक्कन है वो ढक्कन लगाने के बाद ये कहीं भी इसमें कोई हवा वगैरह नहीं जा पाएगी और दही बढ़िया जमेगा। अगला हैक है कि हम आ, कई बार क्या होता है कि हमारे जो पेपर होता है टॉयलेट पेपर, उसको रखने के लिए कहीं कोई जगह नहीं होती है, तो इसी से रिलेटेड ये हैक है। तो मेरे पास भी ये टांगने के लिए बाथरूम में कोई जगह नहीं है, तो मैं इसके लिए क्या करूँगी कि जो हमारे यहाँ पे सीट के पास में पीछे फ्लश के पास पाइप लगी होते हैं, मैं उसी का यूज़ करूँगी इस पेपर को टांगने के लिए, क्योंकि टाइल्स वगैरह में हमें कील वगैरह लगाने के लिए तो प्लम्बर की ज़रूरत होती है और छोटे छोटे कामों के लिए जब प्लम्बर नहीं आ पाते हैं तो फिर हमें परेशानी भी होती है। तो देखिए मैंने इस रोल को इसके अंदर डाल दिया और अब वापस से इसे बंद कर देंगे तो हमारा ये रोल बड़े अच्छे से हम फिर यूज़ कर पाएंगे। तो आपको ये हैक अच्छा लगा तो आप इसे ज़रूर लाइक कीजिए। अगला जो हैक है वो है जिप को लेकर। किसी भी चीज़ की जिप हो, जैसे कोई भी सूटकेस वगैरह में होती है, ट्रॉली बैग वगैरह हमारे जो होते हैं उनमें होती है, या फिर पर्स वगैरह की, वो इन सर्दियों में हार्ड भी हो जाती है। और ये देखिए कितनी टाइट हो चुकी है और अब ये अच्छे से बंद भी नहीं होती है।
तो कई तरह के हैक आपने पहले भी यूज़ किए होंगे। तो आज का जो हैक है मैं आपको बताने जा रही हूँ, वो बड़ा ही अच्छा है और इससे आपकी जो जीप है वो एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। आपको सिर्फ वैसलीन लेनी है और वैसलीन लेके इस तरह से जो बच्चों के पेंट वाले ब्रश होते हैं उससे आप इसको इस जीप के ऊपर अप्लाई कीजिए अच्छे से। जहाँ से ये लॉक शुरू होता है वहाँ पे अच्छे से लगा दें। इस लॉक के ऊपर भी आप इसको अप्लाई करें और जीप के ऊपर भी अच्छे से ब्रश से, इसलिए क्योंकि ये अच्छे से लग जाती है और पूरे में अच्छे से फैल जाएगी। तो मैं इस ब्रश का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो इसे हाथ से भी लगा सकते हैं। तो ये बड़ी अच्छे से फैलने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि कितने अच्छे से स्मूथ हो चुकी है और ये बड़ी आराम से बंद हो जाएगी, क्योंकि जब ये हार्ड होती है तो सर्दियों में थोड़ा हाथ ये हमारे हार्ड हो जाते हैं और इससे बंद करने में हमें काफ़ी दिक्कत होती है। तो ये देखिए कितनी सॉफ्ट अभी हो चुकी है और इसको बड़े आराम से अभी ये बंद भी हो जाएगी। तो आप भी इस हैक का ज़रूर यूज़ करें। हमारा जो अगला हैक है वो है कि हमारे फ्लश में से कई बार पानी लीक होने लगता है और वो हमारा जो टैंक है पानी का बिल्कुल खाली हो जाता है। तो ये जो पुराने टाइप के फ्लश होते हैं इनमें ये समस्या ज़्यादा होती है, क्योंकि पानी में जो साल्ट की मात्रा होती है वो ज़्यादा आती है और इसी वजह से वो कई बार उसका पानी पूरी तरह से अच्छे से वो रोक नहीं पाता है और पानी लीक होता रहता है। तो आज इसके लिए मैं आपको एक बड़ा ही अच्छा सा आइडिया बताऊंगी, क्योंकि मेरे जो फ्लश है इसमें ये प्रॉब्लम काफ़ी बार आती है और ये यहाँ पे अटक जाता है। तो इस तरह से इसका पानी जब लीक करता रहता है तो एक बार मैंने प्लम्बर को बुलाया, प्लम्बर मेरे को ये बता के गया कि आप इस तरह से ये वाला काम कर दिया करो तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि बार बार प्लम्बर को बुलाना मुश्किल होता है। तो इसमें आप क्या करें, तेल ले लें। तेल वैसे कोई भी ले सकते हैं, पर सरसों का लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैंने ये सरसों का तेल यहाँ पे लिया है और देखिए यहाँ पे मैंने इसमें डाल दिया है। इसके चारों तरफ जब तेल अच्छे से चला जाएगा तो ये पानी लीक नहीं करेगा और ये अच्छे से जब आप फ्लश कर देंगे उसके बाद में अपने आप से ये फिर से काम करना शुरू कर देगा और पानी लीक होना यहाँ से बंद हो जाएगा। तो आपको अगर ऐसी कोई समस्या आए तो आप ये वाला आइडिया ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। तो आज के हैक आपको कैसे लगे मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं फिर से, तब तक के लिए बाय बाय।